हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं प्रकाश आपके अपने YouTube चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे, एक बच्चा जब पढ़ाई स्टार्ट करता है तो हर एक बच्चे का सपना होता है, ड्रीम्स होता है कि बड़ा होकर पढ़ लिख कर एक अच्छा इंसान बनना और अच्छा इंसान बनने के साथ साथ में एक सर्विस पाना। और जब सर्विस मिल जाती है तो हर इंसान के और ड्रीम्स और सपने आगे और बढ़ते जाते हैं। तो मैं और मेरे परिवार की एक ख्वाहिश थी, हमारे घर में भी एक फोर व्हीलर या कार होनी चाहिए। तो दोस्तों, हम जब कार बुक करने जाते हैं तो मॉडल, गाड़ी का मॉडल चेक करते हैं, गाड़ी के फंक्शन चेक करते हैं, गाड़ी के फ्यूचर्स चेक करते हैं, गाड़ी की पूरी इंफॉर्मेशन, पूरी डिटेल्स हम पूरी लेते हैं। साथ साथ हम अपने धर्म के हिसाब से शुभ मुहूर्त, पूजा पाठ का ध्यान किस प्रकार रखना है, ये भी एक अहम हिस्सा है। एक अच्छा वार होना चाहिए, एक अच्छा दिन होना चाहिए, एक अच्छी घड़ी होनी चाहिए, ये इम्पोर्टेंट बात। और जब गाड़ी घर लाने से पहले अपने इष्ट देव, अपने आराध्य देव की पूजा किस प्रकार होनी चाहिए और किस प्रकार अपने घर में बहन बेटी द्वारा घर आने पर पूजा करवानी चाहिए। ये कोई भी घर में नया काम हो या कोई नई स्पेशल फंक्शन हो तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, गाड़ी हम कंपनी के अंदर तो चेक करते ही करते हैं, उसके बाद में गाड़ी को जब फर्स्ट टाइम में जो ओनर होता है वो गाड़ी के अंदर बैठता है तो अपने इष्ट देव को कैसे याद करके गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। और जब गाड़ी अपने घर पे आती है तो घर में आने से पहले जो जिस हम इष्ट देव की या आराध्य देव की पूजा करते हैं उस मंदिर में ले जाना और गाड़ी की पूजा अर्चना करवाना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज ये हमारे बीच में महान संत बाबा श्री रामदास जी श्यामदास जी महाराज की प्याऊ के मेहनत बाबा श्री गरीब बंधु दास जी महाराज ये बहुत ही सरल और अच्छे स्वभाव के धनी माने जाते हैं। सिंपल साधु संत महात्माओं का बहुत ही ज़रूरी अपने जीवन में होना शुभ माना जाता है। तो गरीब बंधु दास जी महाराज द्वारा गाड़ी का कैसे पूजा अर्चना की जा रही है और गाड़ी भी ले रहे हैं तो दोस्तों, हम ये गाड़ी नहीं है, ये हमारे एक घर का एक मेहमान है, घर का ही एक हिस्सा बनाना है इनको। तो गाड़ी को भी जैसे अपने कोई नया मेहमान या घर में कोई बच्चा होता है या शादी करके किसी मेहमान को लाया जाता है तो किस प्रकार उनके साथ बर्ताव किया जाता है, किस प्रकार उनकी पूजा की जाती है, वो हर जगह एक सेम रूल काम करता है।
क्योंकि आज के ज़माने में हर जगह हर काम में एक सिस्टमेटिक ढंग होना बहुत ज़रूरी है और बहुत ही अहमियत रखता है। गरीब बंधुदास जी महाराज द्वारा गाड़ी में कुमकुम का तिलक कर कर मौली बांध कर पूजा अर्चना हो रही है। दोस्तों, जब हर इंसान, कोई भी इंसान जो पढ़ाई करके अपना ड्रीम्स पूरा होता है तो बहुत ही आनंद मिलता है। ड्रीम्स कोई भी हो, छोटा हो या चाहे बड़ा हो, एक सपना होता है इंसान का और हर इंसान का सपना अलग-अलग होता है। दोस्तों, प्लीज़ आप वीडियो वॉच कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और शेयर करें। और दोस्तों, आपको बताना चाहता हूँ कि यदि कोई इंसान या कोई फ्रेंड्स या दोस्त यदि गाड़ी CSD कैंटीन के थ्रू लेना चाहता है तो उसका procedure क्या है, आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके जान सकते हैं। क्या उसकी क्वालिफिकेशन है, क्या उसका मतलब लिमिट है और कैसे ली जाती है, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए और डॉक्यूमेंट को क्या प्रोसेस है, वो पूरी जानकारी लेने के लिए कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर कमेंट करें।